Welcome to study 24 Udaipur. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान सरकार की Vidya Sambal Yojna के अंतर्गत जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के जो पद खाली हैं, उन खाली पदों के लिए विभिन्न महाविद्यालय द्वारा जो आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं, तो कौन-कौन से महाविद्यालय द्वारा किन-किन सब्जेक्ट के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं, तो राजस्थान के 40 से भी ज़्यादा कॉलेज की जो विज्ञप्ति जारी की गई है उसके बारे में इस वीडियो में हम देखेंगे। और कुल पोस्ट अगर हम देखें तो लगभग 250 पोस्टें हैं, आर्ट्स साइंस कॉमर्स तीनों में मिला के। तो किस तरीके से आप आवेदन कर सकते हैं, आवेदन का क्या प्रारूप होगा, उन सभी के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि किन किन महाविद्यालयों द्वारा किन किन सब्जेक्ट में जो खाली पोस्ट हैं उसकी विज्ञप्ति जारी की गई है। इससे पिछले वीडियो में भी हमने 40 से ज़्यादा कॉलेज में 200 के आसपास जो विज्ञप्ति जारी की गई थी उनको हमने देखा था। इससे पहला वाला वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं, 2022 की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए आज की जो सबसे पहली विज्ञप्ति की हम बात करेंगे ये हमारी है राजकीय महाविद्यालय सीमलवाड़ा डूंगरपुर से। यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन की जो अंतिम तिथि यहाँ पे है वो है 22 अगस्त 2022। मैंने आपको पहले बता दिया था कि आप किसी भी महाविद्यालय में अगर आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन आप खुद जाके वहां पे अपना आवेदन पत्र जमा करा सकते हैं या फिर बाय पोस्ट, डाक के द्वारा, स्पीड पोस्ट के द्वारा आप भेज सकते हैं। तो अंतिम तिथि यहाँ पे आपकी 22 अगस्त 2022 है। अब सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो साइंस स्ट्रीम है इसमें वनस्पति शास्त्र हो गया, भौतिक शास्त्र हो गया, प्राणी शास्त्र और रसायन शास्त्र, इन चारों सब्जेक्ट में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। देखिए अगर हम योग्यता की बात करें तो योग्यता में अगर आपने नेट या स्लेट क्लियर कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर आपके पास में पीएचडी होनी चाहिए। ठीक है, आपने पीजी कर रखा हो और साथ में या तो पीएचडी की डिग्री होनी चाहिए या फिर आपका UGC NET स्लेट जो है वो क्लियर होना चाहिए, तो आप आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे आवेदन करने पर आपको प्रति कालांश के हिसाब से जैसे कि आठ सौ रुपये एक कालांश के आपको पेमेंट दिया जाएगा। एक दिन में अगर आपकी तीन क्लासें होती हैं तो चौबीस सौ रुपये पर डे के हिसाब से मैक्सिमम जो लिमिट इसमें वो कितनी है, फोर्टी फाइव थाउजेंड आपको मैक्सिमम पे मिलेगा, इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। फिर उसके बाद में अगर हम अगली वैकेंसी की अगर हम बात करें तो अगली वैकेंसी जो है शिवचरण माथुर राजकीय महाविद्यालय मांडलगढ़ जिला भीलवाड़ा से हैं। यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि वो है 16 अगस्त 2022। 16 अगस्त 2022 से पहले पहले आपको यहाँ पे आवेदन करना है। और किन किन सब्जेक्ट में यहाँ पे आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं, तो आर्ट्स में अगर हम देखें तो अर्थशास्त्र विषय के लिए एक पद रिक्त है और न्यायालय में किसी प्रकार की कोई रिट याचिका नहीं है, तो यहाँ पे आप एक पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, इतिहास, हिंदी साहित्य, एबीएसटी, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन और EAFM, इन सभी विषयों में एक एक पद रिक्त हैं। लेकिन यहाँ पे जो है वो न्यायालय में रिट याचिका दायर की गई है जो पिछली बार फैकल्टी लगी हुई थी, इसलिए यहाँ पे नवीन आवेदन के लिए पद कितना है, रिक्त जीरो है। लेकिन इन फैकल्टी जो पिछली बार लगी हुई थी इनमें से अगर किसी के द्वारा दोबारा आवेदन नहीं किया जाता है तो वो पद रिक्त होगा और उसकी जगह आप नया अगर कोई कैंडिडेट अप्लाई करता है तो उसका वहां पे सिलेक्शन हो जाएगा। फिर अगली वैकेंसी अगर हम बात करें तो अगली वैकेंसी हमारी S M M government college Bhilwara से, ठीक है, गर्ल्स कॉलेज है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो राजकीय कन्या कन्या महाविद्यालय भीलवाड़ा में हिंदी, मनोविज्ञान, EFM इन तीन पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। और कैलाश त्रिवेदी राजकीय कन्या महाविद्यालय गंगापुर भीलवाड़ा में अंग्रेजी साहित्य हो गया, संस्कृत हो गया, अर्थशास्त्र, इन विषयों के लिए एक एक पद रिक्त हैं जिसके लिए गेस्ट फैकल्टी से आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन की अंतिम तिथि यहाँ पे है 20 अगस्त 2022, ठीक है। यहाँ पे आवेदन करने के बाद में आपके जो अलग अलग प्राप्तांक हैं, ग्रेजुएशन के प्राप्तांक हो गए, जैसे पीजी के प्राप्तांक हो गए, ठीक है, इनके कुछ नंबर हैं, क्राइटेरिया है उसके हिसाब से। फिर उसके बाद में नेट जो है उसके अंक जोड़े जाते हैं, पीएचडी के नंबर जोड़े जाते हैं और उस आधार पर मेरिट बनती है। और उस मेरिट में तीन जनों का पैनल बनाया जाता है। सबसे पहले जो मेरिट में सबसे ऊपर होगा उसको आमंत्रित किया जाएगा, उसके बाद में अगर वो ज्वाइन नहीं करता है तो फिर सेकंड कैंडिडेट जो है उसको मौका दिया जाता है। इस तरीके से प्रोसेस चलती है। फिर अगली वैकेंसी अगर हम देखें तो ये उदयपुर जिले से हैं, राजकीय महाविद्यालय जाड़ोल जिला उदयपुर से। और यहाँ पे अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 18 अगस्त 2022 है। यहाँ पे अंग्रेजी, समाजशास्त्र, भूगोल और हिंदी, इन चार सब्जेक्ट में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। आवेदन आप 18 अगस्त से पहले पहले जमा कराना है। फिर अगली वैकेंसी राजकीय महाविद्यालय बाप जिला जोधपुर से हैं। यहाँ पे दो विषयों में रिक्त पद हैं, एक समाजशास्त्र है और दूसरा है हिस्ट्री इतिहास। इन दो पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो अंतिम तिथि यहाँ पे 29 अगस्त है, ठीक है, 29 अगस्त 2022 को 22 से पहले पहले आपको अपना जो आवेदन पत्र है वो यहाँ पे पहुंचाना होगा। देखिए आवेदन का जो पता है वो कॉलेज के ही है, कार्यालय प्राचार्य लिखना आपको ऊपर, फिर राजकीय महाविद्यालय बाप जिला जोधपुर, ठीक है। और यहाँ का अगर पिन कोड आपको पता है या नेट पे सर्च करके आप साथ में पिन कोड अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। अगली वैकेंसी है प्राचार्य श्री संत सुंदर दास राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय दौसा से, ठीक है। यहाँ पे जो आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं ये नोडल कॉलेज हैं। अगर आप दोनों कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं तो दोनों जहां पे भी नोडल कॉलेज के द्वारा उनके अंडर में जितने भी महाविद्यालय हैं, कॉलेजेस हैं, अगर उसमें आवेदन आमंत्रित किए गए हैं तो हर एक कॉलेज के लिए आपको अलग अलग आवेदन पत्र जो है वो भर के भेजना होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो संत सुंदरदास राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय दौसा, ठीक है, ये एक तरह से क्या है, नोडल कॉलेज है और इसके अंडर में ये दो कॉलेज है, राजकीय कन्या महाविद्यालय लवान दौसा, यहाँ पे हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, अर्थशास्त्र, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और समाजशास्त्र, प्रत्येक विषय में एक पद के लिए आ, आवेदन जो है आमंत्रित किया गया है। राजकीय महाविद्यालय नांगल राजवतान दौसा, यहाँ पे हिंदी साहित्य और अंग्रेजी साहित्य में दो पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है और अंतिम तिथि यहाँ पे है 13 अगस्त 2022। तो जो कैंडिडेट हिंदी लिटरेचर और इंग्लिश लिटरेचर के हैं, अगर वो इन दोनों कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं तो दोनों कॉलेज के लिए उनको अलग अलग आवेदन पत्र भर के भेजना होगा। अगली वैकेंसी है राजकीय महाविद्यालय सिवाना बाड़मेर से है। यहाँ पे अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन की जो अंतिम तिथि यहाँ पे है 16 अगस्त 2022। और किन किन सब्जेक्ट के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं तो ये देखिए यहाँ पे राजकीय महाविद्यालय सिवाना में भूगोल, राजनीतिक विज्ञान, हिंदी साहित्य, इतिहास और अंग्रेजी एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। लेकिन जो आपके ये सब्जेक्ट हैं भूगोल, राजनीतिक विज्ञान और हिंदी साहित्य। इसमें पिछले वाले जो कैंडिडेट हैं उन्होंने रिट याचिका दायर की है, इसलिए वर्तमान में रिक्त पद नहीं है, लेकिन आवेदन आप कर सकते हैं। आवेदन का वही प्रारूप रहेगा। अगर पहले वाले कैंडिडेट अप्लाई नहीं करते हैं तो नए जो आवेदक हैं उनको मौका दिया जाएगा। फिर राजकीय महाविद्यालय कल्याणपुर से भूगोल, राजनीतिक विज्ञान और हिंदी साहित्य, इन तीनों में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। और हिंदी साहित्य में रिट याचिका है, इसलिए जो नए आवेदन मांगे गए हैं वो भूगोल और राजनीतिक विज्ञान के लिए हैं। अंतिम तिथि यहाँ पे 16 अगस्त है। अगली वैकेंसी देख लीजिए, श्री भोगीलाल पंड्या राजकीय महाविद्यालय डूंगरपुर से हैं। यहाँ पे अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन की जो अंतिम तिथि यहाँ पे है 20 अगस्त 2022 और ये नोडल कॉलेज हैं। इसके अंडर में जो कॉलेज हैं एसबीपी राजकीय महाविद्यालय डूंगरपुर, यहाँ पे अर्थशास्त्र, व्यावसायिक प्रशासन, एबीएसटी, ईएफएम, हिंदी साहित्य, ठीक है, और वनस्पति विज्ञान हो गया, अंग्रेजी साहित्य हो गया, समाजशास्त्र हो गया, राजनीति विज्ञान हो गया, इन सभी विषयों में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। लेकिन जो राजनीतिक विज्ञान है इसके लिए चार पद हैं और वनस्पति विज्ञान, अंग्रेजी साहित्य और समाजशास्त्र में दो दो पदों के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। इसी तरीके से राजकीय महाविद्यालय समसागड़ा डूंगरपुर है, यहाँ पे हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, राजनीतिक विज्ञान, इतिहास, समाजशास्त्र, भूगोल, संस्कृत प्रत्येक विषय में एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। और फिर राजकीय महाविद्यालय पाल देवल, ये भी डूंगरपुर जिले में है और यहाँ पे जो आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है सब्जेक्ट कौन कौन से हैं? हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, राजनीतिक विज्ञान, इतिहास, समाजशास्त्र, भूगोल और संस्कृत, ठीक है। और जो कैंडिडेट इन तीनों महाविद्यालयों में अगर अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, जिन सब्जेक्ट अगर आपका है तो यहाँ पे आपको तीनों के लिए अलग अलग जो फॉर्म है वो आपको फिल करके कहाँ भेजना होगा? भोगीलाल पंड्या राजकीय महाविद्यालय बांसवाड़ा बांसवाड़ा रोड डूंगरपुर, ठीक है। और पिन है three one four double zero one. यहाँ पे आपको 20 अगस्त 2022 से पहले पहले भेजना होगा। अगली वैकेंसी राजकीय विद्यालय सरवाड़ अजमेर से है। यहाँ पे आवेदन की अंतिम तिथि 20 अगस्त 2022 है और यहाँ पे दो सब्जेक्ट संस्कृत और गृह विज्ञान के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। अगली वैकेंसी है डॉक्टर बी आर अंबेडकर राजकीय महाविद्यालय बिलाड़ा जोधपुर से हैं। यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि वो है 14 अगस्त 2022 है। किन किन सब्जेक्ट के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है, तो यहाँ पे हिंदी साहित्य में एक पद रिक्त है और उसके लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। बाकी जो सारे सब्जेक्ट हैं, राजनीति विज्ञान, संस्कृत साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, समाजशास्त्र और भूगोल में एक एक पद हैं, लेकिन रिट याचिका दायर की गई है पिछले कैंडिडेट के द्वारा, इसलिए अभी वर्तमान में खाली पद नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर कोई नया कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करना चाहता है तो कर सकता है, ठीक है। ये जो कैंडिडेट हैं रिट वाले, अगर इनके द्वारा ज्वाइन नहीं किया जाता है तभी जो नया अभ्यर्थी है, कैंडिडेट है, उसको मौका दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। अगली वैकेंसी की अगर हम बात करें तो ये हैं राजकीय कन्या महाविद्यालय रतनगढ़ चूरू से हैं। यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि वो है 16 अगस्त 2022 है। सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे गणित, प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान और भौतिक विज्ञान में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। आवेदन का प्रारूप क्या होगा वो मैं आपको बता दूंगा, सभी कॉलेजों में एक जैसे ही हैं। फिर अगली वैकेंसी राजकीय महाविद्यालय छत्तरगढ़ बीकानेर से हैं और यहाँ पे हिंदी साहित्य, लोक प्रशासन और समाजशास्त्र, इन तीन विषयों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं और अंतिम तिथि यहाँ पे है 17 अगस्त 2022। आप किसी भी महाविद्यालय की वेबसाइट पर जाके वहाँ पे Vidya Sambal Yojna के अंतर्गत जो आवेदन का प्रारूप है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है प्राचार्य एस एन के पी राजकीय महाविद्यालय नीमका थाना, ठीक है, नीमका थाना जिला सीकर होना चाहिए। और यहाँ पे अंतिम तिथि आपकी है 20 अगस्त 2022 और दो विषयों में आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं, हिंदी और अंग्रेजी विषय के लिए। फिर अगली वैकेंसी है श्री राधेश्याम आर मोरारका राजकीय महाविद्यालय झुंझुनू, ठीक है, और यहाँ पे आवेदन की अंतिम तिथि क्या है 18 अगस्त 2022। अलग अलग जो कॉलेज हैं उन सब की आपको वहीं भेजनी है राजकीय महाविद्यालय झुंझुनू में। तो राजकीय महाविद्यालय झुंझुनू जो है वहाँ पे हिंदी साहित्य, समाजशास्त्र, सॉरी रसायन शास्त्र, गृह विज्ञान, हिंदी साहित्य और रसायन शास्त्र, ठीक है, इन दो पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। फिर राजकीय कन्या महाविद्यालय हेतमसर, ठीक है, यहाँ पे गृह विज्ञान, उर्दू, रसायन शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, भौतिक शास्त्र और गणित विषयों में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। और फिर राजकीय कन्या महाविद्यालय मंड्रेला में हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, राजनीति विज्ञान, इतिहास और गृह विज्ञान में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है।
अगला है बीबीडी राजकीय महाविद्यालय चिमनपुरा, शाहपुरा, जयपुर, राजस्थान से हैं। यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि वो है 16 अगस्त 2022। और किन किन विषयों में आवेदन पत्र मांगे गए हैं तो यहाँ पे एग्रीकल्चर कॉलेज हैं तो कृषि पोत विज्ञान के लिए हैं, कृषि मृदा विज्ञान, कृषि अर्थशास्त्र और कृषि उद्यान विज्ञान में प्रत्येक विषय में एक एक पद के लिए जो आवेदन पत्र है वो आमंत्रित किया गया है। फिर अगली वैकेंसी है जीएचएस राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय सुजानगढ़, जिला चूरू से है। यहाँ पे आवेदन करने की अंतिम तिथि 13 अगस्त 2022 है। अंतिम तिथि का आप याद रखिए, ध्यान रखना उसको, कितनी अंतिम तिथि क्या है उससे पहले पहले आपका पहुंच जाना चाहिए। जीएचएस राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय सुजानगढ़ में कला संकाय में भूगोल और उर्दू विषय के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। मास्टर भंवरलाल मेघवाल राजकीय कन्या महाविद्यालय सुजानगढ़ में हिंदी और गृह विज्ञान विषय के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। और राजकीय कन्या महाविद्यालय सांडवा बीदासर में हिंदी, अंग्रेजी, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, समाजशास्त्र और लोक प्रशासन विषय के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। अगली वैकेंसी है राजकीय महाविद्यालय शिव बाड़मेर राजस्थान। यहाँ पे आवेदन की अंतिम तिथि 22 अगस्त 2022 है। और यहाँ पे अर्थशास्त्र विषय में एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है और उर्दू साहित्य में भी एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। लेकिन जो उर्दू विषय पढ़ने वाले जो छात्र हैं, ठीक है, जो एडमिशन लेते हैं, अगर कम से कम 10 छात्र एडमिशन लेते हैं तभी ये जो विषय है उर्दू साहित्य उसके लिए फैकल्टी को बुलाया जाएगा। अगली वैकेंसी है राजकीय कन्या महाविद्यालय पाली से हैं। यहाँ पे रसायन शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, भौतिक शास्त्र, गणित एवं इतिहास विषय में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। और यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि वो है 13 अगस्त 2022, ठीक है, 13 अगस्त 2022 को यहाँ पे आपका जो आवेदन पत्र है वो पहुंच जाना चाहिए। अगली वैकेंसी है श्री गोविंद गुरु राजकीय महाविद्यालय बांसवाड़ा से हैं।
यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि वो है 19 अगस्त 2022। अब देखिए यहाँ पे किन किन विषयों के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। तो सबसे पहले हम श्री गुरु गोविंद राजकीय महाविद्यालय बांसवाड़ा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे संस्कृत विषय में दो पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। इतिहास विषय में एक पद है, राजनीतिक विज्ञान में तीन पद हैं, भूगोल में चार पद हैं, अर्थशास्त्र में दो पद हैं, चित्रकला में एक पद, गृह विज्ञान में एक पद है, भौतिक शास्त्र में एक पद है, वनस्पति शास्त्र में दो पद हैं, एबीएसटी में एक पद है, ईएफएम में दो पद हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में दो पद हैं, समाजशास्त्र में एक पद हैं, हिंदी, रसायन विज्ञान, गणित, कृषि शस्य विज्ञान, कृषि मृदा विज्ञान, इन सभी में एक एक पदों के लिए जो है वो आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है और इसमें रिट जो दायर की गई हैं उन पदों की संख्या भी यहाँ पे अंकित की गई है। फिर उसके बाद में राजकीय महाविद्यालय छोटी सरवण की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अंग्रेजी विषय, भूगोल, राजनीतिक शास्त्र, समाजशास्त्र, संस्कृत और इतिहास में एक एक पदों के लिए जो है वो आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। राजकीय महाविद्यालय आनंदपुरी में हिंदी, अंग्रेजी, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, संस्कृत और इतिहास विषय में एक एक पदों के लिए जो है वो आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। अगली वैकेंसी है राजकीय महाविद्यालय पोकरण जैसलमेर। यहाँ पे आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 22 अगस्त 2022 है और यहाँ पे जो आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है राजकीय महाविद्यालय पोकरण में इतिहास में दो पद रिक्त हैं और बाकी सब्जेक्ट में एक एक पद हैं, ठीक है। इतिहास में दो पद हैं, बाकी भूगोल, अंग्रेजी, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, उर्दू, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, EAFM, गणित, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, प्राणी शास्त्र और वनस्पति शास्त्र में एक एक पद के लिए जो है वो आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। और इतिहास और भूगोल में एक एक पदों के लिए जो कोर्ट है उसमें रिट लगी हुई है। राजकीय महाविद्यालय सांकड़ा में सभी विषयों में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। हिंदी साहित्य, इतिहास, राजनीति विज्ञान, लोक प्रशासन, दर्शन शास्त्र, अंग्रेजी और समाजशास्त्र विषय के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। लेकिन इन दोनों महाविद्यालयों में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो नोडल महाविद्यालय, ठीक है, राजकीय महाविद्यालय जो ये सांकड़ा है इसका नोडल कॉलेज कौन सा है, पोखरण, तो वहीं पे आपको भिजवाना होगा।
अगली वैकेंसी है राजकीय महाविद्यालय छत्तरगढ़ बीकानेर से। यहाँ पे हिंदी साहित्य, लोक प्रशासन और समाजशास्त्र विषय के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। 17 अगस्त 2022 तक पहुँच जाना चाहिए। फिर अगली वैकेंसी है वीकेबी राजकीय कन्या महाविद्यालय डूंगरपुर से हैं। यहाँ पे आवेदन की अंतिम तिथि 18 अगस्त 2022 है। और यहाँ पे वीर बाला कालीबाई राजकीय कन्या महाविद्यालय डूंगरपुर में एबीएसटी, व्यावसायिक प्रशासन, आर्थिक एवं वित्तीय प्रबंध, अर्थशास्त्र, गृह विज्ञान, राजनीतिक विज्ञान, संस्कृत और गणित विषय में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। राजकीय महाविद्यालय चौरासी जिला डूंगरपुर में हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, राजनीतिक विज्ञान, इतिहास, चित्रकला, भूगोल और अर्थशास्त्र विषय में एक एक पद के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। फिर राजकीय महाविद्यालय चौहटन बाड़मेर है। यहाँ पे आवेदन की अंतिम तिथि 22 अगस्त 2022 है और यहाँ पे तीन विषयों में आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किए गए हैं, भूगोल, अंग्रेजी साहित्य और समाजशास्त्र विषय में। फिर अगला है राजकीय महाविद्यालय गुड़ामालानी बाड़मेर जिला। यहाँ पे आवेदन की अंतिम तिथि 20 अगस्त 2022 है। यहाँ पे राजकीय महाविद्यालय गुड़ामालानी में समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, संस्कृत और अंग्रेजी साहित्य में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। उसके बाद में राजकीय महाविद्यालय नोखड़ा में चार विषय हैं, समाजशास्त्र, भूगोल, अर्थशास्त्र और अंग्रेजी साहित्य विषय में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है। फिर राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय कोलायत जिला बीकानेर, यहाँ पे कला संकाय में इतिहास, राजनीति विज्ञान, हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, भूगोल, संस्कृत और समाजशास्त्र विषय और साइंस में प्राणी शास्त्र और गणित विषय के लिए आवेदन पत्र जो है वो आमंत्रित किया गया है और अंतिम तिथि यहाँ पे 10 अगस्त 2022 है। फिर अगली वैकेंसी है बाबा विश्वम्भरदास राजकीय कन्या महाविद्यालय होन खंडेला जिला सीकर से हैं। यहाँ पे आवेदन की जो अंतिम तिथि 17 अगस्त 2022 है। यहाँ पे जो आवेदन आपको करना है वो गृह विज्ञान, रसायन विज्ञान, गणित, भौतिक विज्ञान, वनस्पति विज्ञान और प्राणी शास्त्र विषय के लिए हैं।
ये खंडेला महाविद्यालय के लिए हैं, ठीक है। उसके बाद में श्री माधोपुर जो राजकीय महाविद्यालय हैं वहाँ पे हिंदी साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, राजनीति विज्ञान, इतिहास, भूगोल, संस्कृत और लोक प्रशासन में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। और फिर राजकीय महाविद्यालय खंडेला में हिंदी साहित्य, अर्थशास्त्र और इतिहास में एक एक विषय के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। अगली वैकेंसी है राजकीय कन्या महाविद्यालय पाली से। यहाँ पे आवेदन जो मांगे गए हैं वो रस आपका वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, भौतिक शास्त्र, गणित, इतिहास विषय में एक एक पदों के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं और अंतिम तिथि यहाँ पे है तेरह अगस्त 2022। फिर देखिए इस योजना में अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन पत्र जो है आपका इस तरीके का प्रारूप रहेगा। इसमें आपका सबसे पहले आवेदक का पूर्ण नाम लिखना है, पूरा नाम लिखना है। उसके बाद में पिता का नाम, माता का नाम, डेट ऑफ बर्थ क्या है, मोबाइल नंबर आपको लिखने हैं, आपका एड्रेस क्या है, ईमेल आईडी क्या है और यहाँ पे आपको एक अपना पासपोर्ट साइज का फोटो लगाना है। इसके बाद में आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसमें आपको class tenth, twelfth, graduation, post graduation, MPhil अगर आपने कर रखी है या पीएचडी कर रखी है या अगर आपने नेट कर रखी है तो ये सारी आपको जो आ, बातें यहाँ पे मांगा गया है उन सभी को आपको भर के यहाँ पे जो ये आपका हो गया। उसके बाद में ये आपका एक शपथ पत्र है जो आपको ज्वाइनिंग करने के बाद में पचास रुपए के स्टाम्प पे आपको देना होगा, ठीक है। लेकिन अभी आप आवेदन पत्र के साथ में भी इसको भेज सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने साइन करने हैं, यहाँ पे और यहाँ पे इस जगह साइन करने हैं। फिर यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पे फादर का नाम लिखना है। फिर किस महाविद्यालय में आप अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम आपको यहाँ पे लिखना है। और जो मैंने आपको बताया था उसमें ऊपर साइड में, ठीक है, राइट साइड में ऊपर दिनांक लिखी हुई है तो उस विज्ञापन की दिनांक आपको यहाँ पे लिखनी है। फिर यह कि मैंने विभाग, ठीक है, यहाँ पे वापस कॉलेज का नाम लिखना है आपको इस जगह, और जो विज्ञापन है वो किस दिनांक को आया उसको यहाँ पे लिखना है। और फिर यहाँ पे आपको इस जगह आपको डेट लिखनी है तीस मार्च 2021, ठीक है, इस जगह यहाँ पे आपको तीस तीन दो हजार इक्कीस आपको लिखना है। और फिर नीचे आपको यहाँ पे साइन करने हैं आपके।
ठीक है, यहाँ पे और इसके नीचे एक सत्यापन एक और होगा, वहाँ पे भी आपको साइन करके और जो आपकी मार्कशीटें हैं और उनके जो सर्टिफिकेट हैं वो आपको पूरा करके और यहाँ पे आपको बाई पोस्ट भिजवाना है, या अगर महाविद्यालय आपके पास में है, आप खुद जाना चाहें तो खुद जाके भी आप वहाँ पे जमा करा सकते हैं।